हेलो दोस्तों स्वागत थे आपका BSR studies पर दोस्तों नौर्थ वेस्टरन डेलवे जायपूर ने trade apprentice recruitment 2018 जारी कर दिया है और यह बहुत ही बड़ी vacancy है इसमें बहुत सारे post हैं प्लस 2000, 2000 प्लस आपके करीब करीब post हैं इसमें दोस्तों application के बारें बात कर लेते हैं application आप 30 नौर्बर 2018 से fill up करेंगे और last date होगा इसका 30 दिसंबर 2018 यानि कि एक महिने पूरे एक महिने के बीच में आप form को apply कर सकते हैं जेंडल और OVC के लिए 100 रूपे fees होंगे application fee जेंडल OVC के लिए 100 रूपे, SCST, PH के लिए शुन्य और महिला के लिए भी शुन्य है दोस्तो application fee आप online mode पे pay करेंगे exam date यानि कि या merit list आपका जो है वो बहुत जल्दी notified हो जाएगा उसके लिए आपको official website पर विजट करते रहना होगा दोस्तो total post जो है 2090 है total रिक्तियां 2090 है और अलग-अलग post के लिए अलग-अलग रिक्तियां है age limit दोस्तो minimum 15 साल और maximum 24 साल 30 December 2018 के आधार पर होने चाहिए eligibility criteria में दोस्तों 10th past होने चाहिए आप plus यानि कि with आपको ITI certificate related trade में होना चाहिए यह compulsion है इस form का 10th plus ITI दोस्तो जोन वाइज आप vacancy दे सकते हैं जैसे कि BTC के रिए जजमेर के लिए जेनरल का 84, OBC का 45, SC का 25, ST का 12, total 166 तो उसी प्रकार अलग-अलग जोन के लिए अलग-अलग category के लिए अलग-अलग रिक्तियां है दोस्तो आप इस form को सरकारी-result.com पर जाकर fill up कर सकते हैं ओफिसियल नोटिफिकेशन के बारे में हम लोग देख लेते हैं तो दोस्तो ओफिसियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुकी है आप देख रहे हैं selection का जो criteria है वो आपका 10th में जो आपका percentage of marks है matriculation में और plus ITI marks in the trade in which apprenticeship is to be done यानि कि जिस trade में आप ITI है plus उसका marks और matriculation में percentage of marks के अधार पर आपका selection होगा अगर आप select कर लिये जाते हैं तो आपको selected division या unit पे बुलाया जाएगा वहाँ पर आपका verification होगा तो दोस्तों आप देख रहे है official notification ग्यार पन्नो का है दोस्तों बहुत ही बड़ा है मुखे बाते मैं आपको बता चुका हूँ photo के बारे में बता देता हूँ payment के बारे में बता चुका हूँ आपको photos और signature आपको कैसे upload करना है photograph जो है आपका 3 cm गुड़े 3 cm size का होना चाहिए और वो jpg या jpeg format में होना चाहिए दोस्तों 20 के 20 से 70 kb के बीच में होना चाहिए size signature जो है आपका 20 के 20 से 30 kb के बीच होना चाहिए 3 cm गुड़े 3 cm jpg, jpeg format में होना चाहिए इसको आप स्कैन करेंगे signature को और photograph को photograph recent होनी चाहिए तो दोस्तों यह जो है official notification है और यह form का criteria है इस form को आप flip करें जल्दी जल्दी बहुत ही अच्छा मौका है ITI वालों के लिए तो दोस्तों आगे की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe कर लें बेल आइकन को दबालें ताकि कोई वीडियो अपडेट करने पर अपलोट करने पर आपको notification मिल जाए तक तक के लिए भाई दोस्तों धन्यवाद